नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News और मैं हूँ आपके साथ अश्विनी सिरोही। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबरों के साथ। लोकसभा अध्यक्ष Om Birla अपने संसदीय क्षेत्र कोटा बूंदी के प्रवास पर रहे। प्रवास के दौरान उन्होंने राज्य स्तरीय बैंकर्स समिति की बैठक जिला परिषद सभागार में ली। स्पीकर बिरला ने बैठक में केंद्र की योजनाओं की प्रगति और बैंकिंग संबंधी कार्यों की समीक्षा की। इस दौरान बिरला ने कहा कि गाँव ढाणियों तक बैंकिंग सुविधाओं में विस्तार हुआ है। डिजिटल India अभियान से बैंकिंग की राह आसान हुई है। बैठक में लोकसभा के ज्वाइंट सेक्रेटरी सिद्धार्थ महाजन, स्पीकर बिरला के ओएसडी राजीव दत्ता भी मौजूद रहे। खबर हनुमानगढ़ से है, जहाँ जल संसाधन एवं इंदिरा गांधी नहर परियोजना मंत्री की सर्किट हाउस में जनसुनवाई के दौरान पीबीएन नहर के किसानों ने टेल के किसानों को पानी नहीं मिलने की शिकायत की। उन्होंने इसके लिए जल संसाधन उपखंड पीलीबंगा के सहायक अभियंता जगनलाल बैरवा को जिम्मेदार ठहराते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई करने और टेल के किसानों तक पानी पहुँचाने की मांग मंत्री के समक्ष रखी, जिस पर जल संसाधन मंत्री ने इस शिकायत को गंभीरता से लिया। इसके कुछ देर बाद ही कार्मिक विभाग के शासन उपसचिव अनुपम कायल की ओर से आदेश जारी कर सहायक अभियंता जगनलाल बैरवा को निलंबित कर दिया गया। शाहपुरा क्षेत्र के बिलिया में अज्ञात कारणों के चलते बीहड़ क्षेत्र में आग लग गई। रात में लगी आग हवा की वजह से धीरे धीरे करीब एक किलोमीटर तक फैल गई। इस दौरान आग की लपटें देखकर ग्रामीण भाग कर आए। पंचायत समिति सदस्य सांवरलाल गुर्जर ने बताया कि ग्रामीण मौके पर पहुँचे, लेकिन विद्युत कटौती होने की वजह से स्थानीय स्तर पर पानी के टैंकर नहीं भर पाए और बाल्टी द्वारा आग बुझाने का प्रयास किया गया। आग की विकरालता धीरे धीरे बढ़ती गई और ग्रामीण आग के पास भी नहीं पहुँच पाए। आग पर काबू नहीं पाया गया और आग बढ़ते बढ़ते करीब एक किलोमीटर क्षेत्र में फैल गई। वहीं फायर ब्रिगेड आग लगने के करीब दो घंटे बाद मौके पर पहुँची, जिसके बाद कड़ी मशक्कत से आग पर काबू पाया गया। लोहरवाड़ा विधानसभा क्षेत्र की ग्राम पंचायत भटियानी में पंचायत द्वारा कराए गए करीब 60 लाख रुपयों की लागत के विकास कार्यों का लोकार्पण पीसीसी सचिव और पूर्व विधायक महेंद्र सिंह गुर्जर, रामनारायण गुर्जर और श्रीनगर पंचायत समिति के प्रधान कमलेश गुर्जर के द्वारा किया गया। सरपंच कौशल्या देवी तैला ने बताया कि कुल 11 विकास कार्य करीब 60 लाख की लागत के, जिसमें सामुदायिक भवन और सीसी ब्लॉक रोड का लोकार्पण किया गया। इस दौरान अतिथियों का सम्मान भी किया गया। नसीराबाद क्षेत्र के ग्राम झाड़ोल में रामसर चवालीसा सत्रह खेड़ा का सातवां निःशुल्क विवाह सम्मेलन धूमधाम से पूर्व विधायक बाबूलाल सिंगारिया की अध्यक्षता में संपन्न हुआ। सम्मेलन के विवाह कार्यकारिणी के संरक्षक शंकरलाल महाराज और चवालीसा अध्यक्ष रमेश चंद्र उदैनिया ने बताया कि इस विवाह सम्मेलन में विवाह स्थल से पूरे गाँव में वर वधु की गाजे बाजे के साथ शोभा यात्रा और महिलाओं द्वारा कलश यात्रा निकाली गई। सम्मेलन में समाज के कई भामाशाहों ने कन्याओं को नगद भी कन्यादान में भेंट किए और शादी का सामान प्रदान किया।
झुंझुनू नगर परिषद के कर्मचारियों ने नगर परिषद में सेवारत एओ जयप्रकाश पर अभद्र भाषा का उपयोग करने का आरोप लगाते हुए विरोध शुरू कर दिया है और कार्य का बहिष्कार कर दिया है। नगर परिषद के कर्मचारियों ने काली पट्टी बांधकर विरोध जताते हुए नगर परिषद आयुक्त अनीता खीचड़ को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में बताया कि एओ द्वारा कर्मचारियों के साथ अभद्र व्यवहार किया जाता है, जिससे कर्मचारी आहत हैं। कर्मचारियों ने एओ को हटाने की मांग भी की। कर्मचारियों ने बताया कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी जाती हैं तो जिला कलेक्टर को मामले से अवगत करवाते हुए कार्यवाही की मांग की जाएगी। इधर एओ जयप्रकाश ने बताया कि कर्मचारी किस बात पर खफा हैं मुझे मालूम नहीं, मुझसे कोई गलती हुई है तो मैं माफी मांगने को तैयार हूं, लेकिन उनके पास आने वाले फाइल में कोई कमी दिखेगी तो उसकी पूर्ति करवाने के लिए टिप्पणी करने पर कोई नाराज होता है तो उसका वो कुछ नहीं कर सकते।
हाँ, कल कोई कर्मचारी से आपसी में कोई ओए साहब द्वारा कोई अशब्द बोलने पर विवाद हुआ था। विवाद होने से कर्मचारी ने कहा है कि नगर परिषद में आए दिन महिलाएं भी हैं, इसमें कर्मचारी भी हैं, आए दिन ओए साहब द्वारा प्रताड़ित किया जाता है, इसमें महिला भी असंतुष्ट हैं।
मुझे तो देखो कुछ पता है नहीं, मैं तो कल तो छुट्टी पे था, आज जब आया तो ये बाहर पार्क में बैठे थे। मैंने तो इनको आगे ये और पूछा कि भाई आज किस नाम का विरोध है, तो कह रहे हैं साहब आपके खिलाफ विरोध है। मैंने कहा मेरे खिलाफ क्या विरोध है भाई, क्या विरोध है? मैंने किसी आदमी से लड़ाई की है तो वो आदमी आओ बताओ मेरे से लड़ाई की है। किसी आदमी की अभद्रता की बात कर रहे हो तो कोई आदमी ये कहो भी मेरे से अभद्रता से बात की है। अब रही बात फाइलों की, तो फाइलों में तो जो ऑब्जेक्शन होंगे और जो भाई मैं कोई परमात्मा नहीं हूँ, पर जो ऑब्जेक्शन मुझे दिखाई देंगे वो तो मैं कोटेड करूँगा।
Kotputli Bansur road petrol pump के सामने बसी गोकुल सरोवर फर्स्ट कॉलोनी में प्रॉपर्टी डीलर के द्वारा कॉलोनी काटे जाने के दौरान कॉलोनी को इलेक्ट्रिक फाइड नहीं कराया गया, जिसका विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। कॉलोनी वासियों ने स्वयं के खर्चे से कॉलोनी गेट पर ट्रांसफार्मर लगवाया था। इस ट्रांसफार्मर पर अब कुछ लोगों के द्वारा अवैध तार डालकर आए दिन बिजली चोरी के मामले सामने आ रहे हैं। बिजली चोरी से डीपी पर अधिक लोड पड़ता है और डीपी फॉल्ट हो जाती है। लाइट के कम वोल्टेज होने के कारण विद्युत उपकरण जल जाते हैं। इस परेशानी को लेकर कॉलोनी वासी कई बार जेवीवीएनएल अधिकारियों से मिलकर समस्या से अवगत करा चुके हैं, लेकिन बिजली विभाग सुनने को तैयार नहीं है। बीती रात तो बिजली चोरों ने अति करते हुए डीपी के तार तक काट दिए, जिससे रात को कॉलोनी में अंधेरा हो गया। बिजली जाने की बात की तो बिजली चोर कॉलोनी वालों से झगड़े पर उतारू हो गए। मौके पर पुलिस ने पहुंचकर मामला शांत करवाया। सुबह सैकड़ों कॉलोनी वासी बिजली विभाग के एईएन कार्यालय में पहुंचे और एईएन सीताराम जांगिड़ को ज्ञापन देकर अपनी समस्या से अवगत करवाया।
क्या समस्या थी जो आज थाने पर पहुंचे हो?
थाने पे हम इसलिए आए हैं कि हमारे लगभग एक वर्ष पहले जुलाई में डीपी लगी थी हमारी कॉलोनी गोकुल सरोवर प्रथम के लिए। अब उसमें क्या है कि मैं मतलब दूसरी कॉलोनी वाले भी अपना तार लगाना चाह रहे हैं, जबकि डीपी स्वीकृत हुई थी, जिससे पहले ही वोल्टेज के लाइन बहुत कम आ रही है और अगर दूसरे और लग जाएगी तार तो फिर उससे और भी ज़्यादा कम हो जाएगी।
फेसबुक पर महिला की फर्जी आईडी बनाकर अश्लील मैसेज और फोटो भेजने के मामले में मध्य प्रदेश की सेंधवा पुलिस प्रतापगढ़ के एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर ले गई। कोतवाली थाना अधिकारी रविंद्र सिंह ने बताया कि मध्य प्रदेश के सेंधवा की रहने वाली एक विवाहिता ने सेंधवा में प्रकरण दर्ज कराया था कि उसके नाम से फेसबुक आईडी बनाकर कोई अश्लील मैसेज और फोटो भेज रहा है। इस पर सेंधवा पुलिस ने आईटी एक्ट के विभिन्न धाराओं में प्रकरण दर्ज किया और जांच के बाद सामने आया कि प्रतापगढ़ के गोपालगंज का रहने वाला विकास पालीवाल नाम का व्यक्ति अश्लील मैसेज और फोटो डाल रहा है। थाना अधिकारी ने बताया कि इस मामले को लेकर सेंधवा पुलिस प्रतापगढ़ पहुंची और विकास पालीवाल के मोबाइल नंबर को ट्रेस करते हुए तिलक नगर स्थित एक गोदाम पर पहुंची। यहां से विकास पालीवाल को हिरासत में लेकर सेंधवा पुलिस कोतवाली थाने पहुंची।
आज सेंधवा से एमपी पुलिस प्रतापगढ़ थाने पर उपस्थित हुई थी, जिनके पास एक आईटी एक्ट का प्रकरण था, जिसमें एक व्यक्ति ने फर्जी आईडी बना करके महिलाओं को अश्लील मैसेज देने का कृत्य किया था। इस संबंध में आरोपी विकास पालीवाल निवासी गोपालगंज को गिरफ्तार करके उनके हमरा रवाना किया।
प्रतापगढ़ में अफीम डोडा चूरी तस्कर के एक मामले में बीते नौ माह से फरार चल रहे एक आरोपी को कोतवाली थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। कोतवाली थाना अधिकारी रविंद्र सिंह ने बताया कि नौ महीने पहले 6 अगस्त को पुलिस टीम ने कोतवाली थाने के सामने एक व्यक्ति को साढ़े चार किलो अफीम डोडा चूरे के साथ गिरफ्तार किया था। पूछताछ में उसने अपना नाम जोधपुर निवासी कैलाश विश्नोई बताया था, जो प्रतापगढ़ से जोधपुर जाने के लिए बस का इंतजार कर रहा था। पूछताछ में यह भी सामने आया कि उसने ये डोडा चूरा मध्य प्रदेश के वाईडी नगर थाना क्षेत्र के डोडिया मीणा गांव के रहने वाले अंकित शर्मा से खरीदा था। तभी से पुलिस उसकी तलाश में जुटी थी, जिसे अब गिरफ्तार किया गया है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।